जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के मन के प्रश्नों का जवाब जो है वो देने वाली हूँ, क्योंकि अभी नवरात्रि जो है वो आने वाली हैं और बहुत सारे लोगों के मन में ऐसा आता है कि जब नवरात्रि चलती है, मान लीजिए कि आ, कई लोगों के मन में ऐसी आती है कि हम अगर पीरियड से हो गए, हमें अगर मासिक धर्म आ गया, उस दौरान हम पूजा जो है वो कैसे करेंगे और नौ दिन के व्रत जो है वो अगर हमने रखनी है। तो देखिए, सबसे पहले क्या करें कि जैसे मान लीजिए कि आप नौ दिन का व्रत कर रही हैं और कभी-कभी क्या होता है ऊपर नीचे भी डेट जो है वो आ जाती है, तो आप लोग परेशान ना हो। आपको अगर ऐसी दुविधा है तो आप कलश स्थापना ना करें और आप व्रत जो है उसका संकल्प ले लें, व्रत आप शुरू करें। व्रत शुरू करें तो जो मान लीजिए पूजा पाठ है, सुबह स्नान करने के बाद जो भी आप मान लीजिए कि सप्तशती पाठ करते हैं, माता जी का ध्यान करते हैं, या जितनी भी पूजा आपसे होती है, मंदिर जाते हैं, जो भी आप कर सकते हैं वो आप करें, लेकिन अखंड ज्योति जो है वो ना जलाएं और ना ही कलश की स्थापना करें। शाम को क्या है, शाम को भी आप नहा धो लें या हाथ पैर धुल के जिस भी तरीके से आपका शरीर शुद्धिकरण होना चाहिए तो उस प्रकार से आपको शाम की जो पूजा है वो भी कर लेनी चाहिए। बस आपको कलश स्थापना जो है वो नहीं करनी चाहिए। ऐसे में अगर बीच में आपको पीरियड्स जो है वो आ जाता है तो आप जो मानस पूजा है वो कर सकते हैं। अगर आपने मान लीजिए कि कलश की स्थापना भी कर ली और जो अखंड ज्योति है वो भी जला दी और बीच में पीरियड्स आ गया, तो फिर आप वहाँ पे नहीं जा पाएंगे ना। फिर ऐसे में व्रत जो है वो एक तरीके से ख़राब ही हो जाएगा, क्योंकि घर के जो भी मान लीजिए पुरुष भाई हैं वो उतने अच्छे से नहीं संभाल पाएंगे जितने अच्छे से आप संभालेंगे, और उनको अगर संभाल नहीं पाएंगे तो फिर जो आपका पूजा पाठ है वो सब अस्त व्यस्त हो जाएगा। घर में बच्चे हैं तो अच्छी बात है, अगर घर में बच्चे हैं और आपने नौ दिन का संकल्प ले लिया है, मान लीजिए किसी कारण बस आपको ऊपर नीचे हो गया है, पीरियड्स आ गया है, तो आपको क्या करना है कि आपको जो ध्यान है वो देना है। किस प्रकार से, जैसे मान लीजिए कि बच्चों को ध्यान दिलाना है कि अखंड ज्योति जल रही है तो उसमें घी तेल जो भी आप यूज़ कर रही हैं वो डाल दें। और जैसे आप कलश स्थापना करते हैं तो जो नारियल का जटा होता है वो रखा जाता है, मतलब नारियल जो है, कच्चा नारियल जो है वो रखा जाता है। बहुत सारे लोग जो है वो श्रीफल रखते हैं। तो जिस भी प्रकार से आप रखे हैं, मान लीजिए अगर आपने किसी भी जैसे जो पंच पल्लो है वो लगा के और जो अनाज है वो भर के दिया जलाया है, या आपने जो मान लीजिए कलश की स्थापना करी है तो जो कलश का पानी है वो ना सूखने पाए। कलश में पानी जो है, जैसे पीतल के बर्तन या तांबे के बर्तन होते हैं उसमें सूखने का कोई सवाल ही नहीं होता है, लेकिन जब हम मिट्टी का पात्र जो है वो रखते हैं और उसमें जो कलश है वो सूखने का डर होता है, तो अगर आपने जैसे पंचपल्लो लगाया है उसके ऊपर नारियल जो है वो लगाया है, तो आप क्या करें कि नारियल के बगल से देखेंगे कि आप थोड़ी सी जगह जो है वो होती है, तो वहाँ से आप जो पानी है वो डालती रहें, थोड़ा थोड़ा, बहुत ज़्यादा ना डालें, लेकिन एक मान लीजिए एक छोटी सी ग्लासी कोई बना लें और उसी से थोड़ा सा पानी जो है वो रोज़ डाल दिया करें कि जो कलश का पानी है वो सूखे ना, क्योंकि कलश का पानी जो है वो नहीं सूखना चाहिए।
और मान लीजिए अगर आपको पीरियड्स आ गया तो आप बच्चों से करवाएं। और मेरा यही मानना है कि अगर आपको ये सब पहले से जानकारी, क्योंकि देखिए सारी माताएं बहनें हैं, उनको पता है कि ये सब होना ही है, तो अगर आपको पता है तो आप अखंड ज्योति न जलाएं और ना ही आप कलश की स्थापना करें। विधिवत तरीके से जिस प्रकार से आप पूजा कर सकते हैं सुबह शाम की वो पूजा करें। पीरियड्स आने के बाद में वो पूजा आप अपने बच्चों से, पति से करवा सकती हैं। लेकिन जब आपने कलश की स्थापना कर ली हो, अखंड ज्योति जला ली हो और पीरियड्स आ जाए तो फिर सारा काम जो है वो एकदम बेकार हो जाता है, है ना। अगर आप सोचे भी कि जैसे मान लीजिए दिया, दिया जो है वो जल रहा है, उसमें तेल या घी कम हो रहा है तो आप डाल भी नहीं सकते हैं ऐसे में। फिर या तो आपके मान लीजिए कि जैसे ऐसे फ्लैट में, ब्लॉक में ऐसे रह रही हैं कि नीचे ऊपर कोई रह रहा है और अगर आपको पीरियड्स वगैरह आ जाता है तो फिर किसी को भाई लेके आइए कि थोड़ा सा ध्यान रखें और जो दिया है उसमें प्रॉपर तरीके से जो तेल और घी है वो भरता रहे और जो मान लीजिए पूजा पाठ है वो होती रहे। क्योंकि जब कलश की स्थापना होती है, जवारे बोए जाते हैं, या यूँ कहूँ कि जब अखंड ज्योति जलती है तो घर में किसी ना किसी का रहना महत्वपूर्ण होता है, घर को अकेला नहीं छोड़ा जाता है। तो अगर कलश की स्थापना कर रही हैं या अखंड ज्योति जला रही हैं तो पूरा सोच लें, समझ लें, विधिवत तरीके से किसी भी काम को करें तो विधिवत तरीके से करें, नहीं तो फिर ना करें। अच्छा, बहुत सारे लोगों के मन में ये भी विचार आता है कि दीदी अगर हमने मान लीजिए नौ दिन का व्रत करना है और हम मान लीजिए शुद्धिकरण भी मेरी रहेगी, हमको पीरियड्स भी नहीं आएगा, लेकिन हम कलश की स्थापना नहीं करना चाहते हैं और हम ऐसे ही पूजा करना चाहते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं आपको कलश स्थापना ही करनी है, आपको जवारे ही बोने हैं। ऐसा माना जाता है कि जब जवारे बोए जाते हैं तो माता रानी का स्वरूप होता है। जब जवारे निकलते हैं, जब जवारों का कलर निकलता है, मान लीजिए सफ़ेद जवारे, हरे जवारे, पीले जवारे ऐसे निकलते हैं ना, तो माता अपनी शक्ति जो है, या यूँ कहूँ कि जो आपने पूजा की है वो उसमें दिखाई पड़ता है, वो छवि जो है वो माता की दिखाई पड़ती है उन जवारों में, इसलिए बोए जाते हैं। और कलश की स्थापना करना, मान लीजिए आपके घर में सुख और समृद्धि आए, सौभाग्य की प्राप्ति हो, अखंड ज्योति जलती है तो नकारात्मक शक्तियाँ आपसे दूर भागती हैं, माता रानी जो हैं वो आपके घर में विराजमान रहती हैं, इसलिए इन सारी चीज़ों का एक विधान जो है वो बताया गया है। लेकिन अगर आपके सामर्थ्य के अनुसार नहीं है, आप नहीं कर सकते हैं, तो आप सुबह पूजा करें तो सुबह दिया जला लें, शाम को पूजा करें तो शाम को दिया जला लें, और जितनी भी पूजा आपसे हो सकती है उस प्रकार से आप कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नियम नहीं है कि मान लीजिए कि नहीं आपको अखंड ज्योति जलाना है या आपको कलश रख के ही विधिवत पूजा करना है, ऐसा कहीं नियम नहीं है। आपके जो भी सामर्थ्य में है, जितना भी आप कर सकते हैं वो आप करें। मान लीजिए कि किसी के दिखावे में आपने अखंड ज्योति जला ली, कलश रख लिया, फिर उसकी देखरेख नहीं हो पाती तो फिर पाप लगता है। तो बहुत ही सोच समझ के करें। और एक प्रश्न और यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी, जो लोग व्रत करते हैं नौ दिवसीय, मान लीजिए नौ दिन नौ दिन का व्रत करते हैं, बार बार खाएं पिए नहीं। सुबह मान लीजिए कि पूजा पाठ हो गया अच्छे से, फिर जो भी फलाहारी कर रहे हैं कर लें और पानी वगैरह जो है वो अच्छे से पी लें, कुल्ला जो है वो कर लें। ऐसे नहीं कि पूरा दिन एक बादाम डाल लिया तो एक केला डाल लिया तो अंगूर डाल दिया, फिर पूरे दिन चचोड़ती घूम रही हैं, ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये सब चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। व्रत करें तो पूरी विधि विधान से करें। मान लीजिए कि आप दो बार फलाहार करती हैं तो नहीं हो रहा तो तीन बार फलाहार कर लें।
फलाहार जो है वो कर लें, लेकिन पूरा दिन मुंह जूठा जो है वो ना करें। सुबह अच्छे से नहा धो के स्नान इत्यादि से निर्वृत्त होकर पूजा जो है वो करें। शाम को स्नान करके ही दिया बाती जो है वो करें। लेकिन मान लीजिए बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि वो दिन में जो है शौच इत्यादि के लिए नहीं जाती हैं, तो ऐसी माताएं बहनें पा जो हाथ पैर हैं वो अच्छे से धो के, मुँह वगैरह धो के, कुल्ला करके जो पूजा है वो कर सकती हैं। इसमें कोई मनाही जो है वो नहीं है। बहुत सारी बहनों का प्रश्न आता है कि शरीर का कुछ नहीं है, मन अच्छा होना चाहिए और पूजा जो है वो हम किसी तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए बहन जो भी प्रश्न करती हैं उनसे मैं बोलना चाहूँगी कि मन के साथ जो तन है वो भी शुद्ध होना चाहिए, तभी पूजा जो है वो भगवान स्वीकार करते हैं। ऐसा नहीं है कि आप मांस मछली इत्यादि का सेवन करते हैं उसके बाद फिर पता चले कि आप पूरा दिन भगवान भगवान रटते हैं और आप सोचें कि नहीं भगवान आपकी सुनेंगे, तो किसी को आप मार के खाएंगे फिर भगवान आपकी सुनेंगे, ऐसा नहीं होता है। तो सारी चीज़ें जो हैं वो आपको सोच समझ लेनी चाहिए, उसके बाद ही जो है वो करनी चाहिए। एक बार फिर से सारे प्रश्नों को दोहरा देती हूँ कि अगर पीरियड्स आ गया है या आने वाला है, तो अगर आने वाला है तो आप अखंड ज्योति और कलश की स्थापना ना करें, जितने भी दिन विधिवत पूजा कर सकते हैं उतने दिन करें। अगर मान लीजिए कि आपको लगता है कि बीच में आ सकता है तो पहला और दिन जो और, और अष्टमी का दिन है वो 2 दिन का व्रत कर सकती हैं। अगर 9 दिन का रख ही रही हैं तो कोई नहीं, अगर आपने रख लिया बीच में पीरियड्स आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, मानस पूजा करें, नहा धो के जो मान लीजिए भगवान का ध्यान है वो करें और व्रत जो है वो पूरा करें। और अगर मान लीजिए कि आपको लगता है कि बीच में आ जाएगा तो फिर 2 ही दिन का व्रत करें आप। आप पूरा जो नियम है एक तरीके से संकल्प 9 दिन का है वो बिल्कुल बिना उठावें। अगर आपने कलश स्थापना कर ली है, पीरियड्स आ गया है या अखंड ज्योति जला दी है, तो अगर पीरियड्स आ गया है तो घर में बच्चे हैं उनसे ध्यान दिलवाएं, अपने पति से करवाएं या अड़ोसी पड़ोसी जो भी मिल जाए उनसे करवाएं, क्योंकि आपने पहले जो शुरुआत है वो कर दी है और अगर आप उसको फिर बीच में छोड़ेंगे तो पूजा जो है वो खंडित मानी जाती है, वो पूजा जो है वो पूर्ण नहीं मानी जाती है। तो जो भी आप करें वो सोच समझ के करें, सारी नियम पूर्वक जो है वो करें। तो उम्मीद करती हूँ कि सारे प्रश्नों का जवाब आपको मिल गया होगा। आपके मन में अगर कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आप सभी माताओं बहनों को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं समाप्त कर रही हूँ। दोस्तों जय माता दी।